गुड मॉर्निंग एवरीवन राम राम जी दुमीना कवर है माचले स्पेशल की पूरी यूटूब फैमिली को मेरी तरफ से प्यारी सी गुड मॉर्निंग एंड जैसी अराम और यहां पे देखे सुबह का टाइम है जी मैं सो के उठी हूं और यह अलग बात है कि मैं सो के बह स्पेशल करना है तो यहां पर देख सकते हैं आपकी मैं सुबह से पहले मैं अपने हाथों को नमस्कार किया और उसके बाद यहां पर थोड़ा सा गर्दन बाजू जो है उसकी मॉमेंट कर लोंगी तो यह कुछ नॉर्मल सी एक्सेस जो है सुबह से करनी चाहिए जिनकों की सर्वाइकल पेन जो होता है ना वो जिनको दिक्कत है तो जैसे रात को सोई रहता है ना तो गर्दन के वारे अकड़ जाती है तो सुबह के टाइम में यह सो के उठके मतलब बिस्तर पे ही कर लेती हूं थोड़ी सी एक्सेसेज़ तो भगवान का शुकरिया अदा हमें मुझां प्रवू करना चाहिए कि भगवान ने हमें इतना अच्छा बनाया है देखें दो आखेंट और वार्टी हर एक चीज की चीज़ जैसे कान नाक मूंभ हर चीज़ दी है तो हमें इस चीज़ के लिए ना बहें का धन्यवाद करना चाहिए कि भगवान आपने सब कु के नहीं लगा सकते भी बहुत मुश्किल है वैसे आजकल के टाइम में तो सब कुछ हो जाता है ट्रास्प्लांट लेकिन जहां तक बात करती हुना मैं की हम हाद चीज के लिए भगवान को यह बोलते हैं कि हाई भगवान मेरे पड़ासी के पास तो गाड़ी भी इतनी बड़ हुँ और मेरे अंदर मतलब बोलते हैं जिसको की महनत करने की एक भावना होनी चाहिए तो जो महनत है वो कभी ना कभी रंग जरूर लाती है और महनत करके हम कुछ भी अचीव कर सकते हैं तो महनत करना बहुत ही जादा जरूरी है अगर हम सोचेंगे ना कि मतलब सब कुछ मतलब कुछ हो ही नहीं सकता है हमारा बहुत सारी चीज़े होती है जो हमें खुद करनी होती है और भगवान भी कहते हैं कि करम करता जा फल की इच्छा मत कर क्योंकि फल जो है वो तुझे तरे करम के अनुसार खुद मिल जाएगा तो यहां पर अभी सुबा की टाइम जाड नहीं लगाया बाए जाड़ू बगा दूगी और यहां बहुत सद्ध धूल हो जाती है क्योंकि बाहर हावा जलती है बहुत जादा और पत्ते वगरा इदर से धूल वगरा सब कुछ ऊड़के आती है ना वह अंदर आ जाती है यहां पर बरामदे में तो इसलिए यहां पर कि कमी लोना तो सुबा के दो घंटे दूप में जरूर बैटन जो सुबा की दूप होती है ऐसा ला दी में 12 लो जो सुभा की अर्ली मॉर् lives thrown from hand andchio दूप जो हो जो हो सुभा कारण है कि सुभा कि टाइम ना पहले पूराने लोग जो है वो खेतो में काम करते थे तो उनको गभी वितामिन्ट की कम ह réussi कि सुभा की दूप जो है वो केतों नहीं दे सकते क्योंकि सुबह जल्दी नहीं उठेंगे तो भाई इसमें कसूर भी हमारा ही है इसका नुकसान भी हमें भरना पड़ेगा और कोशिश वैसे मेरी बहुत जादा रहती है कि सुबह में जल्दी उठूं लेकिन कोशिश बोलते हैं न कि कोशिश करने वालों की कभ दूर करके रहूंगी और आप लोगों के साथ जरूर शियर करूंगी कि कितने दिनों से मैं लगाता रोज पांच बजी उठ रही हूं तो मुझे इंतजार रहेगा उस वीडियो का कि जब मैं वो वीडियो बनाओं कि मुझे इतने दिन हो चुके हैं लगाता पांच बजी लुटते हुए मैं सोचती हुं मतलब चाहती तो हूँ लेकिन मुझे समझ नहीं आता कि जिसन देन सोचती हुआ जल्डी उठो उजें तो और लेट हो जाता है पता ने कि वह ऐसा होता है और वैसे कोशिच जारी है कोशिच जारी है जब हो जाएगा मुझे बहुत खुशी होगी और यह यहादत जो है ना बच्पन से बंती है तो पंश पोल रहे हूं थो संसकार जो है ना वह बच्पन से ही डलते बच्चों में तो मैं अपने परिवार में माईके में मैं सबसे छोटी थी. मुझे इतना कोई उठाता भी नहीं था. शुरू शुरू मैं. सच में, मुझे कोई इतना उठाता भी नहीं था. और मैं सोई रहती थी. साथ बज Other तक, साड़े साथ बज़े तक, ममी खेद को भी चले जाते थे, खाना खुना बनाके सारा कुछ, ममी खेच चल जाते थे, मैं सोई भी रहती थी, और बाद में आदत डली नहीं, डली नहीं तो डली नहीं, तो संसकार जो भी हैं, आदते न, अगर बच्चों को शुरू में पढ़ जाती हैं, छोटे में, तो वो बड़े तक रहती हैं, अगर वो नहीं है जो भी काम करने लगूं भी तो फूर्ती से करती हूं लेकिन सुबह उठने का काम बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए पता ने क्यों मुझे लगता है एवरेस्ट का पहाड चड़ना भी स्यासान होगा लेकिन चलो कोई बात नहीं बहुत सारी आपके सामने अ कहले पी लेती उसके बाद ज़ाड़ू लगाती हूं घृफ사 गरं पानी जरूर पी है बहुत जरूरी हक्ट चरीश के लिए हेल्दी रहने के लिए बाचन क्रिया दुरूस्त रहती है और Slim Trim बने रहते है जो मोटे लोग हैं उनको तो जुरूर पिना चीह है इस से क्या होता है ना हमारी जो रात की एनर्जी होती है ना इकठी रही सारी कि सारी मतलब इसका जो राख है ना वो भी नहीं निकाली अबी हमने और पतीदेव जो है वो भी उठ गए तो उनका भी यहier कि शुबा सी उठते हैं पहरे दिखते हैं कि गरम पानी है पीने कि लिए अब। कि नहीं तो हमने केतली रखी हुए को उसमें हम गरम करके रखते हैं पानी तो जो आता है भू पीता जाता है और अपने अपने काम में सब लोग लग जाते हैं चूले के लिपाई बहुत अच्छे से हाँ पर मैं कर रही हूँ क्योंकि अभी कहते हैं ना कि साल छी महने तक चुला तूटना भी नहीं चाहिए जैसे नए चूला बनाया है न यह और इसमें पते क्या है जो यह लोहे वाला चूला होता है इसमें मिट्टी लगानी बड़ी मुश्किल होती है मिट्टी इसमें से बार-बार गिरती रहती है तो बड़ी दिक्कत हो जाती है जब मिट्टी गिरती है न तो ये कोशिश रहती है मेरी कि इसमें से मिट्टी गी रही न और अभी कडाई में मैं राख निकाल रही हूँ क्योंकि राख से चूला जो है वो फुल हुआवा है तो और यहां पर राख निकालने के बाद मैं चाहरी हूं बाहर हमने ना एक बोरी रखी वी है कट्टा उसमें हम सारी राख भर देते हैं और फिर सारी की सारी खेत में ले जाते हैं तो यह खेत में कीटना शक का काम करती है खाद का भी काम करती है पौदो के लिए क्योंकि इसमें बहुत सारी जो होते है ना मिनरल्स जैसे की यह नहीं मुझे एक्जेक्ट पता की फासपोरस नाइटोजन क्या होता होगा इसमें लेकिन होता है पहले से लेकी डालते है पुरान टाइम से तो यहां पे मैंने आलू ला बहुत ही कम वैसे मेरी नेना को बहुत पसंद है लेकिन मैं नहीं बनाती जादा तर क्योंकि जादा तलीवी चीज़े जो है वो अच्छी नहीं रहती है कभी-कभी तो चल पड़ता है जैसे हफते में एक या दो दिन लेकिन हर रोज नहीं देती हूं मैं उसको यह देती चावल नहीं खाती है वो चावल विल्कुल नहीं खाती है चावल उसे पसंद ही नहीं है घर में नहीं खाती जैसे बाहर शादी विग्रा में जाते है न कहीं प्रोग्राम में वहाँ पे तो खा लेती है पर घर में नहीं खाती चावल तो चावल बहुत कम बनते हैं, मेरे घर में बहुत कम खाते हैं लोग, अब हम खाते ही नहीं, यह चावल कम हो गया, चावल खाना, पता नहीं क्यों सड़नली चावल खाना छोड़ दिया, सब ने घर में, मैंने छोड़ा ना, मैं कम किया खाना, सब ने ही छोड़ दिया, चावल भी रोटी भी सब चीज़ दिखाने चाहिए मैं तो इसलिए नहीं खाती हूं क्योंकि मुझे थोड़ी यूरिक एसिड की प्रॉब्लम है ना तो उसकर करके मैं नहीं खाती हूं इसमें थोड़ा दिककत हो जाती है अगर चावल हम खाते हैं ना वाई होते हैं क्योंकि थो इसलिए यहां पर अभी शवर्जी में तड़का लग रहा है और आज जो मैं वीडियो खुछ अगी तरीकह से अड़ित कर रही हूं आपको भी लगा होगा क्योंकि मैं रही है शुक्छ जाय हूं क्यों इसका बांपाऊंगी क्यों वीडियो एडिट हो रही है तो यहीं तो आपको जादा तर काम कर रही होती हूं तो गहर का सारा काम निपटा कि अभी मैं सार्थक को जो है आंगनवाडी के लिए ले जाने की कोशिश कर रही हूं लेकिन आज के लिए बहुत शयतान हो गया है सची मैं तो अभी बच चुके है सुबह के ग्यारा और इसको मैं थोड़ी-देरी आंगनवाडी में छोड़ने जारी हूं पहले मैं सोची थी हूं कि रहने देती हूं क्योंकि इसको जुखाम सा लग रहा था लेकिन यह बोल रहा था कि मुझे आंगनवाडी जाना है तो अभ इसको मैं अभी इसको छोड़ूंगी उसके बाद बना होंगी है चलिए तो उमीद करती हूं कि मेरा आज का व्लॉग जो है आप लोगों को अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और इस केक डेक्रेशन की वीडियो जो है ना ये तो मेरे दूसरे चैनल पर ही आएगी तो आप देखना चाते हैं तो वहां पर देख सकते हैं तो में पास बटर स्कॉच केक काउड रहा था और इसका ना मैंने सारी चीज़े घर में बनाई थी जैसे की करमल सॉस पारलाइन जो होता है उगर में बना तो चलिए मैं जाओंगी अभी ओब्रे में और उसके बाद देखती हूं क्या क्या करूंगी तो जब मेरा केक बनारे काम होता है उस दिन मुझे वीडियो एडिट करने का भी टाइम नहीं लगता और साथ ही में मतलब अपने लिए टाइम नहीं लगता लेकिन ये काम भी ज भी मने बनाती हूं लोग मुलेंगे आपेसे मिलते हैं नहीं पैसे तो मिलते हैं लेकिन फिस के बावजूद भी पैसे नहीं भी वाकणी जैसे की इसविशानी करते ओधि उसमें भी अच्छा लगता ली कं मुझे चुट भी अच्छा लगता है तो इसलिएAR सहगा हज़ा किलोमेटर दूर हो गई यहां से हमारे परवानु कितना हो गई जादा होगा बल्किस हां तो चलिए इसको फ्रीज में रग देती हूं पांचे घंटे अच्छे से सेट हो जाएगा ना फ्रीज में तो फिर गर्मी में मतलब ले जाते हुए मैल्ट नहीं होगा फाइनली एक एक जो है कुछ इस तरह से बन के त्यार हुआ था और ये एक एक ना बहुत दूर गया था ये के गया था फरमानू और मुझे ये था कि टाइम से इसको बना दूँ ताकि ये अच्छे से फ्रीज में सेट हो जाए और मेल्ट ना हो तो उमीद करती हूँ आपको व्लोग अच्छे लगा वीडियो ची लगी हो लाइक शेर सब्सक्राइब मिलूंगी एक और नहीं वीडियो में जैसी अराम